हेलो फ्रेंड्स, गुजिया तो आप सभी ने कभी ना कभी बनाई होगी, लेकिन इस खास तरह की स्टफिंग वाली गुजिया शायद ही आपने बनाया होगा। खास इसलिए बोल रही हूँ कि इसमें मीठे के लिए चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं की हूँ, साथ ही खोआ का भी इस्तेमाल नहीं की हूँ, लेकिन खाने में खोआ से कम भी नहीं लगेगा। चलिए फिर गुजिया की तैयारी शुरू कर देते हैं बनाना। तो यहाँ मैं दो कप मैदा ले रही हूँ और इसके साथ ही moyam के लिए यहाँ वन फोर्थ कप घी ऐड करेंगे। घी के जगह ना तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी से बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो किसी भी कटोरी या कप का मेजरमेंट से इसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले आटा गूंद कर तैयार कर लेंगे, उसके बाद ही इसकी स्टफिंग रेडी करेंगे। तो यहाँ मैं सबसे पहले घी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैदे में। moyam चेक करने का सबसे अच्छा तरीका है, जब मैदे में घी अच्छे से मिक्स हो जाए ना तो मुट्ठी में थोड़ा सा मैदा हाथ में लेंगे और प्रेस करेंगे टाइट से। ये अच्छे लड्डू के तरह बंध जाए, बाइंड हो जाए, तो इसका मतलब इसमें moyam अच्छे से गई है और ये गुजिया बहुत ही खास्ता बनने वाली है। तो अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। मिक्स होते ही इस तरह मुट्ठी में दबा कर देखेंगे तो देखें ये अच्छे से बंध जा रहा है। अब इस मैदे से हार्ड डो रेडी करना है तो थोड़ा-थोड़ा पानी मिक्स करेंगे और इसका हार्ड डो रेडी कर लेंगे। इस गुजिया को मैं तीज के अवसर पे ही बनाई थी, लेकिन रेसिपी शेयर करने का मौका ही नहीं लग रहा था, तो सोची क्यों ना अभी रेसिपी शेयर कर दूं आप सभी के साथ। तो थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करना है और अच्छे से मिक्स करते जाना है और हार्ड डो रेडी कर लेना है। थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि हार्ड डो रेडी करने में टाइम तो लगता ही है, साथ ही मेहनत भी लगता है। तो मिक्स करते जाएंगे और कुछ इस तरह का हार्ड डो रेडी कर लेंगे। लीजिए, ये मैदे से डो बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है गुजिया के लिए। अब इसे कवर करके छोड़ देना है, तब तक स्टफिंग की तैयारी कर लेती हूँ। कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच घी और सबसे पहले ड्राई नट्स को रोस्ट कर लेना है। तो अपना मन चाहा ड्राई नट्स को इसमें डालकर अच्छे से भून लें। यहाँ मैं काजू ऐड कर रही हूँ, क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। इसमें मैं काजू के साथ बादाम, अखरोट और किशमिश भी ऐड कर रही हूँ। सभी की क्वांटिटी हाफ हाफ कप है। जब इस तरह नट्स को रोस्ट करके स्टफिंग करते हैं ना, तो गुजिया ज़्यादा दिनों तक चलती भी है, साथ में स्वादिष्ट भी लगती है। तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम पे रखकर लगातार इस तरह चलाते हुए रोस्ट करना है ताकि चारों तरफ से इक्वल रोस्ट हो जाए। इसे ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। पाँच से सात मिनट लगा इसे रोस्ट होने में। ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है तो इसे शिफ्ट कर देना है दूसरे बर्तन में, क्योंकि गुजिया की स्टफिंग की तैयारी आगे भी मुझे इसी बर्तन में करनी है।
गुजिया में मैं डालने वाली हूँ ड्राई नट्स के साथ ये नारियल भी। तो नारियल को तोड़कर इसका छिलका जो होता है ना ब्राउन कलर का, उसे छीलकर हटा ली हूँ। नारियल को ना दरदरा पीस लेना है। छोटे टुकड़ों में काट कर इस जार में डाल दे रही हूँ ताकि आसानी से पीस सकूँ। बहुत बारीक नहीं पीसना है, दरदरा होना चाहिए। तो यहाँ मैं दो नारियल का इस्तेमाल कर रही हूँ इसकी स्टफिंग के लिए। लीजिए नारियल को पीस कर तैयार कर ली हूँ। अब इसकी स्टफिंग रेडी करना है तो पहले इसे भूनना है और इसे देख रहे हैं, दरदरा ही पीसी हूँ, बहुत बारीक नहीं। तो अब इस नारियल को इस कढ़ाई में डालकर भूनना है, बिना तेल घी डाले ही। जब स्टफिंग भून कर डालते हैं ना तो गुजिया ज़्यादा दिनों तक चलती है। तो नारियल डालने के बाद गैस का फ्लेम लो टू मीडियम पे रखकर भूनेंगे ताकि नारियल जो है ना अच्छी तरह से भून भी जाए और जले भी ना। तो लगभग दो से तीन मिनट इसकी भुनाई की हूँ। तो अब इसमें मीठे के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ गुड़, चीनी नहीं, गुड़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो जितना नारियल था ना उसका हाफ क्वांटिटी में मैं गुड़ इस्तेमाल की हूँ। गुड़ को टुकड़ों में तोड़कर इसमें ऐड की हूँ ताकि जल्दी से मिक्स हो जाए। तो गैस का फ्लेम इस टाइम पे ना लो कर देंगे ताकि गुड़ ना धीरे धीरे अच्छे से मेल्ट होता जाए और नारियल में मिक्स होता जाए। तो इस तरह बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि चिपके नहीं। और आप देख सकते हैं गुड़ अच्छे से नारियल में मिक्स हो चुका है। तो इसी टाइम डाल देंगे milk powder. Milk powder add करेंगे, इससे खोआ का स्वाद आएगा। कई बार क्या होता है कि खोआ मार्केट में आसानी से मिल नहीं पाता है और इसे घर पर बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, टाइम ज़्यादा लगता है। तो इस तरह डायरेक्ट ही मिल्क पाउडर इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर सकते हैं और बहुत ही टेस्टी लगता है। इस तरह की स्टफिंग वाली गुजिया तो गुड़ मैं कम डाली थी क्योंकि मिल्क पाउडर में भी मीठा होता है इस वजह से। यदि खोआ या फिर मिल्क पाउडर नहीं ऐड कर रहे हैं तो जितना नारियल है सेम क्वांटिटी में उतना ही गुड़ भी ऐड करना होगा, तभी ये मीठा लगेगा। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है तो थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसे इस तरह से दबा कर देखेंगे। यदि ये लड्डू का शेप ले ले रहा है, यानी ये गीला नहीं है, स्टफिंग अच्छे से तैयार हो चुका है। तो अब ये जो ड्राई नट्स रोस्ट करके रखे थे ना, इसे अच्छे से क्रश कर लेना है। जब से मैं ये कटर ली हूँ ना, तभी से मैं ड्राई नट्स को इसी में क्रश करती हूँ। बहुत ही आसानी से ये टुकड़ों में कट जाता है।
लीजिए, आसानी से ये कट कर तैयार हो गया है। सारे नट्स को ना इसी तरह काट कर इसमें मिक्स कर दूँगी ये इस मिक्सचर में। साथ ही इसमें मैं दो चम्मच इलायची पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। अब सभी चीज़ों को ना इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स होते ही ये स्टफिंग बिल्कुल तैयार है गुजिया में जाने के लिए। ये टेस्टी स्टफिंग जो है ना, आप भी ज़रूर ट्राई करें। इस बार गुजिया बनाए तो इसी तरह से। अब जो डो रेडी करके रखी थी ना, इसका कवर हटाने के बाद इसे थोड़ा मसल मसल कर गूंद लेना है। ज़्यादा नहीं गूंदना है, बस थोड़ा ही गूंदना है ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। सेम साइज़ का गुजिया बन सके, उसके लिए सेम साइज़ का पेड़ा तैयार करना होगा। तो इसका आसान तरीका है, इसे इस तरह गूंदने के बाद ना, इसे इस तरह से बेलन का आकार देना है, रोल कर लेना है। तो दोनों हथेलियों से इस तरह मसल मसल कर इसे इस तरह बेलन का आकार दे देंगे। सेम साइज़ का पेड़ा तैयार करने का सबसे आसान तरीका है, इस तरह से रोल कर लेना है और फिर इसे छुरी की हेल्प से काट लेना है। तो बस इसे बेलन का आकार दे चुकी हूँ तो अब इसे काटना शुरू करती हूँ। तो सेम साइज़ का इसका पेड़ा रेडी हो जाएगा। सभी को काटने के बाद ना सभी को साइड कर देंगे और एक पेड़ा उठाकर इसे बेलना शुरू करेंगे और आप देख सकते हैं सेम साइज़ का सारा कटा है। एक पेड़ा लेंगे, हथेली से प्रेस करने के बाद इसे बेलना शुरू करेंगे। तो देखिए पूरी का आकार का बेल चुकी हूँ और इसकी थिकनेस देख सकते हैं। सेम साइज़ का यदि पेड़ा है ना तो सेम थिकनेस में भी पूरी तैयार हो जाएगी, यानी कोई मोटा या पतला नहीं होगा। तो सारे पेड़े को इसी तरह से बेल कर पहले रख लेती हूँ, उसके बाद गुजिया के स्टफिंग इसमें स्टफ करूँगी। सारे पेड़े को ना इस तरह बेल कर रख ली हूँ। अब चलती हूँ स्टफिंग के लिए। मैं इस गुजिया को बनाने वाली हूँ इस sancha से। बहुत ही आसानी से ये बनकर तैयार हो जाता है sancha की हेल्प से। तो sancha में एक पूड़ी डालने के बाद अब इसमें स्टफिंग भरूंगी। तो यहाँ मैं वन एंड हाफ चम्मच स्टफिंग डालने के बाद थोड़ा प्रेस करेंगे चारों तरफ से ताकि बाहर ना निकल जाए। अब ये अच्छे से सील हो उसके लिए चारों तरफ पानी लगाना है और इस सांचे को अच्छे से प्रेस करते हुए बंद कर देना है। थोड़ा दबाएंगे और ये अच्छे से सील हो जाएगा। जितना भी एक्स्ट्रा ये निकला हुआ है ना आटा, इसे बाहर निकाल लेना है इस तरह से। sancha को अच्छे से प्रेस करने के बाद ही इसका एक्स्ट्रा डो बाहर निकालें और इसे खोलने के बाद आप देख सकते हैं गुजिया बहुत ही अच्छी तरह से बन चुका है, यानी इसे अभी फ्राई करना बाकी है। सेप दे चुकी हूँ तो सारे आटे से ना इसी तरह से स्टफिंग भरकर तैयार कर लूँगी, उसके बाद ही इसे फ्राई करूँगी।
तो सभी को इसी तरह स्टफिंग को भरना है। मैं आप सभी के साथ काफ़ी सारी गुजिया की रेसिपी शेयर की हूँ। सभी का बनाने का तरीका बहुत ही डिफरेंट है। तो लिंक मैं दे दूँगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर चेक कर सकते हैं। सारे पूड़ी से ना स्टफिंग को भरकर जब इस तरह तैयार कर लेते हैं ना तो फ्राई करना बहुत ही इजी हो जाता है। फटाफट से फ्राई हो जाता है। तो सारे को इसी तरह सेप दे के रख लेती हूँ, उसके बाद ही तेल को गर्म करने चढ़ाऊँगी कढ़ाई में। तो आप देख सकते हैं सांचे से ना बहुत ही आसानी से सभी बनकर तैयार हो गया है और बहुत ही जल्दी बना है। तो अब चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए। तो तेल को ना मैं पहले से ही गर्म करने के लिए रख दी थी और तेल ना अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसे चेक करने के लिए ना थोड़ा सा डो का पार्ट इसमें डालूँगी और चेक करूँगी। तो इसमें देखिए आप देख सकते हैं बुलबुला आना शुरू हो गया है। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया है। तेल को बहुत ज़्यादा भी गर्म नहीं करना है, मीडियम गर्म करना है। और अब एक एक करके इस गुजिया को इस तेल में डाल देना है। इसे deepfry करना है। जितना फ्राई हो सके, तेल में आ सके, उतना ही गुजिए के पीस को इस तेल में डालेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम पे रखकर इसे फ्राई करेंगे। हाई पे भी रखकर नहीं फ्राई करना है, ना लो पे। हाई पे रखने पे जल जाएगा और लो पे रखने पे तेल अंदर तक चला जाएगा, जो खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेगा। गुजिया को तेल में डालने के बाद तुरंत नहीं पलटना है, कुछ सेकंड रुकना है, उसके बाद ही इसे पलटना है। तो देखिए लगभग 30 सेकंड के बाद मैं सभी गुजिया को पलट ली हूँ। दोनों साइड से गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करना है। जब चारों तरफ से अच्छा गोल्डन कलर आ जाए ना, उसके बाद ही इसे तेल से बाहर निकालना है। तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे इस गुजिया का कलर चेंज होता जा रहा है, गोल्डन होता जा रहा है। तो इसे तेल से फिर बाहर निकाल दूंगी। सभी बैच को इसी तरह से फ्राई करना है। तो ये गुजिया अच्छे से फ्राई हो चुका है, तो इसे अब तेल से बाहर निकाल लेती हूँ। यदि आपके पास sancha नहीं है तो बिना sancha का भी गुजिया आप आसानी से बना सकते हैं, आसानी से सील कर सकते हैं। उसका भी डिज़ाइन बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। टाइम थोड़ा लगता है लेकिन आसानी से सील कर सकते हैं। उसकी भी रेसिपी मैं आप सभी के साथ शेयर की हूँ, साथ ही चंद्रकला की भी। लेकिन स्टफिंग जो है ना हर बार डिफरेंट ही है। तेल में गुजिया को डालने के बाद तुरंत नहीं पलटना है, कुछ सेकंड हो जाए उसके बाद इसे अलट पलट कर गोल्डन कलर आने तक चारों तरफ से इसे फ्राई कर लेना है। और धीरे धीरे इसका कलर आप देख सकते हैं गोल्डन कलर आ चुका है, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। तो इसी तरह से सारे गुजिया को फ्राई कर लेना है। तो इस तरह से फ्राई करके सारे गुजिया को निकाल लेती हूँ।
जब सारे गुजिया इस तरह से फ्राई हो जाए ना तो जब ये ठंडा हो जाए तो इसे एयर टाइट बॉक्स में रखकर आप महीनों तक खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। क्योंकि इसमें जो स्टफिंग को रोस्ट करके जो डाली हूँ ना, ये महीनों तक ये आपकी गुजिया चलेगी, बची रह गई तो। और इसकी स्टफिंग आप देख सकते हैं, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से मुंह में घुल जाने वाली स्टफिंग। तो मेरी ये रेसिपी आप सभी को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।